अब्रिवान सेट एंड फंक्शन में चोटा से टॉपिक हमारा बचा हुआ है आज उसको ख़तम करेंगे Applications of Set Theory इस पर बेज़ एक क्वेशन एक्वेशन में आ सकता है है तो अब्लिकिशन उसको है मतली अब अपल्लिकेशन और Venn diagram के से कशन करने हैं तो उसमें दो तरीके के questions है पहला तूट सेटर क्वेशन हो सकता है दूसरा ध्री सेटर two second question में what is the number of elements in a union b क्या formula होता है number of elements in a plus number of elements in b minus number of elements in a intersection b यह अगर आपको याद हो तो when diagram में मैंने बताया भी था कि अपने पास अगर यह a है यह b है कि कि यह a यह b तो यह हमारा a intersection b हो गया अब अगर मैं आपसे यह बोलूं कि a union b union का मतलब क्या होता है और और मतलब क्या होता था जोड़ना यह circle plus यह circle तो अगर मैं इस circle को रूँ तो number of elements in a आ गए plus इस circle को रूँ तो number of elements in b आ गए लेकिन यह करते बाद यह वाला term कितनी बार add हो गया दो बार जबकि हमें कितनी बार add करना है एक बार तो एक बार इसको माइनस करती है माइनस n a intersection b तो this is how you get a formula for a two setter union of sets ठीक है तो कहीं पे भी अगर आप से बूछ रहा है union union तो एक और नाम क्या उस कर सकता है at least one union का मतलब at least one होता है अगर कोई बोले कि at least one of a और b होने के कितने ways है तो इसका मतलब union निखा हो रहा है अच्छा इसी तरीके से three set diagram को भी इसी से समझ सकते है जैसे अगर आपने two set को समझ लिया two set को समझ लिया मतलब single वाले तो क्या करें आपने plus और double वाले आपने क्या करा minus तिक है अब यही continuity आपको आगे चलाने यह three set में मतलब single वाले plus करोगे na plus nb plus nc double वाले subtract करोगे a intersection b, b intersection c, c intersection a तीन double वाले हो सकते हैं तीनों को subtract कर लिए फिर triple वाला की तो एक हो सकता है उसको add करेंगे यानि alternate plus minus चलाना है और intersection लिते जाना है single वाले add, double वाले subtract और triple वाला फिर से add this is the formula for a union b union c समझ के करेंगे Venn diagram से तो ज्यादा बेटर है questions को ठीक है, let's take an example of one of these each first let us take an example of two setter question जैसे मैंने question लिया in a survey conducted among residents of a colony 30% were found infected with H1N1 virus 42% were infected with COVID-19 and 36% were not infected with either of these two viruses ठीक है, what percentage of the residents were infected with first part both the viruses second part exactly one virus of these two और इस तरीके questions अगर पूछ रहा है अलग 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 चीज है पूछ रहा है तो फिर यह formula जादा काम का नहीं आता है हमें Venn diagram से बना के solve रहना जादा बेटर होता है formula कब काम का है जब वो क्या पूछ रहा हूं कि दोनों में से कोई पी एक होने की कितने वेज तो हम formula से करेंगे वर्ना formula से करने का कोई ज्यादा यूज नहीं ठीक है अचा हमने टोटल तो ते ही नहीं रखा वैसे भी परसेंट में कर रहा है परसेंट में टोटल बेस्ट क्या है मांगना 100 ठीक है हमने माल लिए वह कितने एफ है रेजिदेंस कितने है कॉलोरी में 100 तो उसका बतलब यह हो गया कि अच्छी एच्छी एफ हैं तो यह देखो एच्छी वाला सरकल कितना है 30 इसका लें नहीं कि यह 30 उसके लिए क्या लिखना पड़ेगा ओनली एच्छी तो फिर हम यह वाला पॉर्च्छ लेगे लेकिन एच्छी एफ लोग एसे थे इनको दोनों बेसे एक भी नहीं था तो इसको आपने क्या मालिया एक्स इसको एक्स मालते ही यह पूरा का पूरा सरकल कितना है 30 यह एक्स हो गया तो यह कितना हुआ यह पूरा सरकल कितना है 42 यह एक्स हो गया कितना हुआ 42-6 यह लिजिए हमने क्या है अच्छा आप में यह भी लो पता है यह सारा का सारा यूनिवर्सल सेट जो है इसका टोटल कितना होना चाहिए 100 होना चाहिए अब आड़ करो सबको यह 30-6 प्लस एक्स प्लस 42-6 बराबर 100-36 यह इसको 36 तो भी इदर ही आड़ कर लो एक ही बाद है बेसिकल इन दोनों सरकल का जो टोटल हो क्या होना चाहिए 100-36 क्योंकि 36 लोग तो इन सरकल के बाहर है तो उन दोनों को मैंने इक्वल कर दिया इक्वल करते ही देखो सब्सक्राइब यह इंस कितना हो गया 72 और 100-36 कितना हो गया 64 यहां से मिर पास क्या आता है यहां से मिर पास आता है 72-x is equal to 64 so what is x equal to 72-64 जो कि कितना आता है 8 और 8 आने का मतलब सिंस हमने टोटल 100 लिया था तो आंसर 8 है इसका मतलब कितना परसेंट हुआ 8 परसें तो बोट द बाइरस इसका आंसर क्या हो गया 8 परसें दूसरा पार्ट क्या पुचा है एक्जाक्ली व वाला हमें लेना है और यह वाला में लेना है लेकिन क्या में यह लेना है नहीं लेना है ठीक है exactly 1 का मतलब या तो सिर्फ यह हो जाए या फिर सिर्फ यह हो जाए तो हमें यह और यह दोनों को एलपनना है उतने लोग होंगे ठीक है तो यह कितना हुआ 30-6 और यह कितना हु questions on two sets तो बहुत ऐसे के ऐसी questions आखको सारे दिखने वाले हैं कभी कुछ ये unknown देदेगा कभी ये unknown देदेगा कोई भी एक चीज unknown देदेगा ठीक है this is how you have to approach the problem next let us see a question on three sets मैंने बोला out of a total of 500 students in a class 62% pass in accounts 42 41 percent pass in economics 50 percent pass in statistics तीन सब्जेक्स लिए अकाउंट्स पहले तो तीनों का देदी 25 percent pass in accounts and economics फिर दो दो का लेना चालू करती है 16 percent pass in economics and statistics 22 percent pass in statistics and accounts if 7 percent of the total students pass in all the three subjects how many students pass in अब चार question पूछे होने पहला none of these three subjects दूसरा only accounts तीसरा exactly two subjects चौता only economics and statistics तो इस तरीके के questions पूछ रहा है तो भी क्या better तरीक है when diagram not this यह तो सिर्फ आप यूज़ करेंगे जब क्या पूछ रहा हो कि at least one of the three subjects तो फिर हम सीधा वेंड डाइग्राम for a three setter ऐसा होनेगा वेंड डाइग्राम three setter का ठीक है आपके बाद एक circle किसका accounts का एक economics का और एक statistics का ठीक है accounts में कितने लोग पास हुए 62 percent अब total कितने लोग है 500 और सारा data किसमें ने रखा है percent में तो एक तो आर्गिये कर सकते हुए इस सारे percent को 500 500 का percent निकाल के solve कर लोग इतना हो रहा है तो वह कटने की जगे वह हम last में कर लेंगे हरे एक के लिए क्यों करें जो हम 50 percent एक क्या लिखा 50 वो बदलने का जंजट खतम हो गया वो कब बदलेंगे हम last में आंसर जंद निकालेंगे तो यह तो बात पक्की है नहीं कि जो चीज यह पूरा का पूरा फिगर किसमें से सो में से तो अगर मेरे को 500 में से निकालना है तो मेरे को जो भी answer आ रहा उसको 5 स मेरे करना है ठीक है कि नहीं जो भी मेरा परसेंट आ रहा है उसको में पांच से मटिप्लाइ करना हूँआ तो सो में से निकलने की जागे किस में से निकल जाएगा 500 में से तो हम last step पे करने अच्छा उसके बाद next step क्या दिये 25 परसेंट पास इन एकॉन सा एरिया हुआ यह इन दोनों सरकल का इंटरसेक्शन को कितना दे रखा है 22 तो यह पूरा लागा पूरा मैंने ब्लैक में दिखा रखा है 25 सिमिलरी सोला पर्सेंट सेवन कि स्टैस्ट्सतिक्स इकोनोमिक स्टैस्टिक्स कौनसा ओबहा है यह पूरा गापूरा वह कितना हुआ 16 और देना लोग कौन से यह रोग ने ना समय आउं क्यों पुर्ण क्यों पता है कर दो तो फिर अब 25 को मैं से अठाता हूं ऌर यहाँ साथ कितना लिख लेता हूं था हूं 25-7 यादी अब आपंस यह यह पूरा कितना था 16 16 में से 7 नो यह 9 अब थाली यह वाला पोर्शन 9 है और यह बागी का पोर्शन कितना है साथ ठीक है लास्ट वाल आजे देखो यह पूरा कितना है 22 22 में से साथ अटा तो कितना बचा 15 इसका मतले यह कितना है में पास 15 और वो मेरा 7 अब क्या होगा अब इससे यह भी पिक्चर दिए होगी कि यहां क्या आएगा क्योंकि मेरे को इस पूरे संकल का टोटल का टोटल 62 जरा इंतीनों को एड़ करो कितना आता है 18 और साथ 25 25 और बंदरा ठीक है तेर देखो 9 और साथ 16 16 और बंदरा 31 31 को पचास में से माइनस करो कितना आगया 19 यह ठीक है तो में पास यह सारी फिकर्स फिलब हो गए ठीक है अब एक चीज और बच गई हमारे पास कौन सी बच गई कि इन तीनों सर्कल के बाहर आने वाले लोग कितने हैं वह अब अब भी रहगा निकाल लेते हैं और वही हमारा फॉस्ट क्वेशन है नमबर अफ सुडेंट्स फास्ट इन अन आफ दीस त्री सब्जेक्स वह कौमसे लोग होंगे जो इन तीनों सरकल के बाहर हो गई कैसे निकालेंगे तो बहुत सिंपल है इन सब सारी चीजों का टोटल अगर मैं 100 में से माइनस कट दूँ तो यह वाले लोग आ जाएंगे के न आ जाएंगे तो अब मैं फॉस्ट फार्ट सौल कर रहा हूं क्या होगा मेरा फॉस्ट पार्ट पार्ट सन्धा सब्जेक्स करना में सब का टोटल इन सब का टोटल देखे जए नहरा यह पूरा सरकल तो मैं पता ही अभी कितना है यह पूरा सरकल 62 ठीक है यानी यह वाला पार्ट हो गया तो इसके बाद 7 और 9 यह जोड़ दूँ 7 और 9 और क्या जोड़ना है मेरेको 19 अब देखो सब कुछ जोड़िया कि नि जोड़िया यह सरकल पूरा ही जोड़ लिया और यह साथ यह 9 और य कितना है 100 माइनस यह कितना हुआ 99 9 28 28 and 62 62 and 28 90 90 plus 7 97 इसका वाला कितना बचा तीन यानि क्या आज़रा है मेरा कि तीन परसेंट लोग ऐसे हैं जो तीनों ही सब्जेक्स में पास नहीं हुए ठीक है 3 परसेंट लेकिन मेरे से उसमें परसेंट नहीं पूछा था उसमें आंसर क्या आजाएगा 3 into 5 डाट इस 15 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो एक भी स्टूडेंट एक भी सब्जेक्स में पास नहीं है सेकिंड क्वेश्चन सेकिंड क्वेश्चन बोलता है अभी निकाल लिया मतलब तो यह वाला एडिया हो ना खाली यह वाला कौंसा एरिया मांग और कितने लोग है हुआ इसे तो आंसर गया हुगी हमारा 22 लेकी टुटीटीटू थो क्या है है परसेंट को मैं इससे करने हमें पाट से तो आंसर गया हमारा 110 ना थार्द पर्ट पर और ब्या बोल रहा है एक्जाक्ली फूसब्यक्स अब यह कौंसे दोग है जो इस जाएगा हूँ तो इसका मतलब यहां थर्ड पार्ट मेरा अंसर क्या आएगा 18 प्लस 9 प्लस 15 कितना होगे 27 15 42 42 परसेंट हुआ तो 42 परसेंट हुआ का आंसर क्या निकल क्या आएगा 42 into 5 यानी 210 फॉर्ट फॉर्ट पार्ट पर्सेंट है लेकिन उन्ली एकॉनोमिक शांस्ट इस्टिक्स यह वाला पर्शन फॉर्ट इसमें तो अकाउंट पर्श हो रहा है तो मेरको कौन सा वाला चीज खाली नाए तो फॉ नाइन परसेंट मुल्टिप्लाई किस से घंडा है पांग से तो 9 इंटू 5 45 तो यह सिंपल तरीका है आराम से वेंड डाग्राम बनाओ सारी चीजे नोड करो क्या अन्नोन होगा वो निकाल लो उसके बाद सब कुछ सॉल्व हो जाता है और इसमें हमेशा यह ज्यार रटना कि जो भी चीज़ आद निकाल रहें तो एवरिधिं शुद भी पॉजिटिव यह यहां पर कहीं पर भी नेगेटिव नहीं आना चाहिए जीरो आ सकता है लेकिन नेगेटिव नहीं आना चाहिए तो अगर आपका नेगेटिव आ रहा है सॉल्व करते वाद इसका मला आपने ग नेगेटिव जो उना चाहिए आना चाहिए है सॉल्व ONE